हेलो फ्रेंड, गले का डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूट का कपड़ा लेना है और सूट के कपड़े में हमें पीछे की साइड में यहाँ पर बाकरम को चिपका देना है। बाकरम की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। बाकरम की लंबाई हमने आठ इंच ली है और चौड़ाई साढ़े ग्यारह इंच ली है। अब हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से हमें फोल्ड कर लेना है ऐसे। अब हम यहाँ से गले की लंबाई नापेंगे। तो फ्रेंड, हमने गले की लंबाई चार इंच ली है, लेकिन आप गले की लंबाई अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अब हम गले की चौड़ाई नाप लेंगे। तो गले की चौड़ाई हमने तीन इंच तीन पॉइंट ली है। अब स्केल की सहायता से हमें दोनों साइड से ऐसे लाइन अप कर देना है। दोनों साइड से लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ से एक इंच दो पॉइंट पे टिक लगाना है और इसे हल्का सा गोल शेप देते हुए हमें लाइन अप कर लेना है। अब जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने गोल शेप में गले की कटिंग कर ली है। इस तरीके से आप गोल शेप में गले की कटिंग आसानी से कर सकते हैं। अब हमें इसमें डिजाइन बनाने के लिए एक छोटा सा कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई हमने सात इंच ली है और चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करके इसमें हमें छोटे-छोटे सुई धागा की मदद से टाके लगा लेने हैं। तो ये देखिए, ऐसे हम छोटे-छोटे टाके लगा लेंगे कपड़े की किनारे की साइड में। ऐसे टाके लगाने के बाद हमें इस सारे चुनट को अच्छे से ज्वाइंट कर देना है, जिससे हमारा एक नया डिजाइन का फ्लावर बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, नीचे की साइड में सारे चुनट को ऐसे ज्वाइंट करके हमें धागे को अच्छे से लॉक कर देना है। यहाँ से हम धागे को लॉक कर देंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। ये देखिए फ्रेंड, हमारा चुनट वाला ये फ्लावर का डिज़ाइन बन चला है। ऐसी हमें चार और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने पांच ऐसी डिज़ाइन बना ली है। अब हमें डोरी वाली डिज़ाइन बनानी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने ये वाला डोरी लिया है जिसे माइक्रेम डोरी बोलते हैं। ये नज़दीकी श्रृंगार की दुकानों पे आपको इजीली मिल जाएगा। अब इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए फ्रेंड हमें कागज़ लेना है। फ्रेंड एक बात और, हमने ऐसी छः डोरी ली है। छः डोरी को हमें कागज़ पे ऐसे लगाना है। अब हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चलाएंगे। ये देखिए, ऐसे हमें सिलाई चला लेनी है। अब हमें सारे डोरी को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए ऐसे गोल शेप में फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, गोल शेप वाला आप ऐसे डोरी का डिज़ाइन इजीली तैयार कर सकते हैं। सिलाई चलाते हुए अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी गोल शेप वाली डोरी की लंबाई ढाई इंच है।
सेम साइज का ऐसी आपको ढेर सारी डोरी की डिजाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने ऐसी ढेर सारी डोरी की डिजाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इन सारे डिजाइनों को सूट के गले में लगाएंगे। तो ये देखिए, ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। हम इसे ओपन करेंगे। ये जो हमने गोल शेप में सूट की गले की कटिंग की है, उस पर पहले हम डोरी वाले डिजाइन को ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारे डिजाइन की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में हमें डोरी वाले डिजाइन को ऐसे लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड, अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है और डिजाइन के नीचे की साइड से हमें सारे कागज़ को निकाल लेना है। तो ये देखिए, यहाँ से हम कागज़ को ऐसे निकालेंगे। डिजाइन में से कागज़ को निकालने के बाद अब सारे डोरी वाले डिजाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसके बीच में ऐसे सिलाई चलाएंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। बीच में हम ऐसे सीधी सिलाई चलाएंगे। यहाँ पे हम सिलाई को स्टॉप करेंगे और कपड़े को ऐसे घुमाते हुए इसके ऊपर हम डबल सिलाई चला लेंगे। सारे डिजाइन के ऊपर फ्रेंड बिल्कुल इसी तरीके से हमें सिलाई चला लेना है, जिससे हमारा डोरी वाला डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं और सारे डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठा सकते हैं। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें इसमें चुनट वाले इस डिज़ाइन को ऐड करना है। तो ये देखिए, हम इस डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। एक के बाद एक सारे चुनट वाले डिज़ाइन को हमें ऐसे लगाते हुए इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। डिजाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय डिजाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें गले की डिजाइन को उल्टा करना है और दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेना है। हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे लगाना है और जिस शेप में हमारे गले की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को लगाते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है।
ये देखिए, कपड़े को हम ऐसे बैठाते रहेंगे और इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे जिससे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में तैयार हो जाएगा। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। गले की डिजाइन को सीधा करते हुए अब हम कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला देंगे। तो फ्रेंड, कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक बराबर में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमें यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए डोरी लेना है। तो जिस डोरी का हमने गले का डिज़ाइन बनाया है उसी डोरी को हमें यहाँ पर भी लगाना है और दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। ये देखिए, ऐसे हमें डोरी को फोल्ड करते हुए एक बराबर में इसके बीच में सिलाई चलाते जानी है, जिससे हमारा एक नया डिजाइन बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरीके से आप इस डिजाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए फ्रेंड, अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। डिजाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड, अब हमें डिजाइन में मोती को लगाना है। तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा धागे को कट कर लेंगे पहले और यहाँ पे हमें डोरी वाले डिजाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हमें डिजाइन में सुई धागा की मदद से मोती को लगा देना है। तो यहाँ पे हमें तीन तीन मोती लगाना है और इसमें हमें सुई धागा की मदद से मोती लगा देना है। तो ये देखिए, डिजाइन में मोती लगाने के बाद हमारा डिजाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड, इसी के साथ हमारा ये डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चला है। आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.